कैबिनेट के अंदर डिसीजन हुआ था कि एक्साइज पॉलिसी के तहत एक्साइज डिपार्टमेंट कोरोना सेस लगाए। उसके ऊपर आज निर्णय हुआ है कि जो हमारी इंपोर्टेड लिकर I F L जो सारी विदेश से हमारे यहाँ आती है, उस पर पचास रुपये तीन सौ पचहत्तर एम एल से बड़ी बोतल पर और पच्चीस रुपये छोटी बोतल पर सेस लगाया जाएगा। वहीं जो हमारी इंडियन मैन्युफैक्चर्ड फॉरेन लिकर है उस पे जो बोतल अद्धा और क्वार्टर है उसके ऊपर बीस, दस, पांच रुपए की प्रोपोर्शन पे सेस लगेगा। बियर जो माइल्ड और रेगुलर बियर है उस पे दो रुपए और जो स्ट्रॉन्ग बियर है उस पे पांच रुपए सेस लगेगा। और जो हमारे कंट्री लिकर है उसके ऊपर बॉटल अद्धा और क्वार्टर के ऊपर पांच, तीन और दो रुपए सेस एडिशनल हम लगाने का काम करेंगे। जितने हमारे इवेंट्स कंटेमिनेटेड जोन के अंदर हैं उसको बंद रखा जाएगा। एम एच ए की गाइडलाइंस के अनुसार चाहे सोशल डिस्टेंसिंग की बात हो, चाहे स्पेसिफिक एरिया की बात हो, उनको मॉनिटर किया जाएगा। तमाम एसपीज और डीसीज को प्रॉपर डायरेक्शंस भेजी जाएंगी और उन डायरेक्शंस के साथ साथ रेगुलर वर्किंग, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर हमें पूरा री-एस्टैब्लिश करना पड़ा क्योंकि हमारा एक अप्रैल से फाइनेंशियल ईयर शुरू होना था और आज तक एक भी वेंड प्रदेश में खुला नहीं है। तमाम हमने वेंडर्स से भी, तमाम मैन्युफैक्चरर से भी और होलसेलर से भी निरंतर चर्चा करने के बाद ये निर्णय लिया है कि उसको कल से लेकर और उन्नीस मई दो हज़ार इक्कीस तक एक्साइज ईयर के तौर पर हम चलाने का काम करेंगे, क्योंकि अभी ये नहीं पता कि किस वेंडर को कितना कितना इफेक्ट होगा और किस किस प्रोपोर्शन के अंदर उसके रेवेन्यू को इफेक्ट आएगा। इसलिए तीन मिनिस्टर्स की एक कमेटी बनाई गई है जो अगर किसी के लॉकडाउन के दौरान फीस के अंदर because of lockdown कोई वेरिएशन आती है, उसको असेस करने के लिए सिर्फ अगले दो महीने के लिए मेरी ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर और स्पोर्ट्स मिनिस्टर की एक कमेटी है जो उसको हर महीने की पंद्रह तारीख को असेस कर कर कैबिनेट के आगे असेसमेंट रिपोर्ट देगी कि क्या हमें किसी को रिलैक्सेशन देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए। हमारा ये प्रयास है। ऑलरेडी तमाम वेंडर्स को ये आदेश दे दिए गए हैं कि प्रॉपर बैरिकेडिंग जैसे साउथ की कई स्टेट्स ने करी है, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग मॉनिटर हो और उसके साथ साथ किस तरीके से फेस्ड मैनर के अंदर दिन में कस्टमर्स को बुलाया जाए, उसको तमाम को देखते हुए पुलिस के सहयोग के साथ मॉनिटर करें और कल से प्रदेश के अंदर अपने एक्साइज ईयर की शुरुआत करते हुए तमाम वेंडर्स अपने कार्य शुरू करें।
कितने बजे से कितने बजे की टाइमिंग रखी है?
सुबह सात बजे से सात बजे तक जो एम एच ए की गाइडलाइंस है उसके प्रति प्रदेश सोशल डिस्टेंसिंग को किस तरह से मेंटेन किया जाए?
सोशल डिस्टेंसिंग कैसे फॉलो, उसके लिए क्या कोई पुलिस के कर्मचारियों की ड्यूटी लगेगी, क्या कुछ?
ऑलरेडी तमाम वेंडर्स को ये आदेश दे दिए गए कि प्रॉपर बैरिकेडिंग जैसे कर्नाटका के अंदर करी गई है, उन तमाम पैटर्न्स को फॉलो करते हुए प्रदेश के अंदर सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन।
सोनीपत में जहाँ जो शराब की पेटियां गायब है, फतेहाबाद में भी ऐसा।
यार कैबिनेट का तो पूछ लो सर, तो वेंडर को वेंडर वाले मामले में
ऑलरेडी होम मिनिस्टर ने इसमें आदेश दे दिए गए हैं और इसके अंदर केवल मात्र एफ I R, केवल मात्र सस्पेंशन तक ही नहीं, क्योंकि एक ये बड़ी घटना सामने आई है, इसका एग्जैक्ट डाटा हम कलेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि वहां एक वेयर हाउस भी था और पुलिस का खुद का गोदाम भी था, दोनों की कोई मिली भगत है नहीं है। इसलिए मैंने भी होम मिनिस्टर से आग्रह किया है कि एक स्पेशल एस I T इसमें बनाई जाए जो उस कंसर्न्ड एफ I R के अंदर अगर केवल मात्र एस एच ओ या कोई इस तरह का व्यक्ति जो तस्करी के अंदर पाया गया है वो इन्वॉल्व के साथ साथ अगर कोई सीनियर ऑफिशियल भी इन्वॉल्व होगा किसी महकमे का भी, चाहे वो एक्साइज टैक्सेशन का हो चाहे पुलिस का हो, उसके खिलाफ कार्रवाई को गति।
सर, जो एस्टिमेटेड रेवेन्यू था आपका जो आना था एक्साइज से, अब क्या लग रहा है उसमें कुछ कमी आएगी या आ, उस लक्ष्य से कम?
सर जो और, और वेंडर को कितना रिलीफ, वेंडर को रिलीफ है
देखो, आज कहना कि क्या, मैं आपको बताता हूं, आज कहना कि इसका फीस के अंदर
नहीं, वेंडर से आपसे कह रहे थे ना कि हमें नुकसान होगा, फीस कम कीजिए।
नहीं, पिछले साल वाला
प्रॉफिट होगा लॉस होगा, एस्टिमेटेड रेवेन्यू का क्या हाल होगा, ये एक उसके अंदर बहुत अर्ली होगा ये कहना कि प्रॉफिट आया है नहीं आया।
उन्नीस बीस वाला आ गया जी पूरा।
उन्नीस बीस का अनुमान इकसठ सौ का था, हमारे बासठ सौ करोड़ रुपए आया, मगर उसके अंदर पांच दिन का रेवेन्यू लॉस भी स्टेट को देखना पड़ चुका। आगे कोरोना कितने दिन चलता है, रेड जोन कितने बनते हैं, रेड जोन में कंटामिनेशन जोन कितने बनते हैं, उसके ऊपर चर्चा करना बहुत अर्ली है। और हम उम्मीद रखते हैं कि प्रदेश के अंदर जो हमने सेस लगाया है, कहीं ना कहीं उससे भी प्रदेश को रेवेन्यू मिले, जो कि हम डेडिकेटेडली कोरोना इफेक्टेड एरिया की तरफ डाइवर्स कर पाए, चाहे वो मेडिकल सप्लाईज हो, चाहे वो इफेक्टेड फैमिलीज हो, चाहे लोगों की इंश्योरेंस हो। हमारा ये प्रयास है कि प्रदेश के अंदर उस रेवेन्यू को हम डाइवर्ट।
आज आज कैबिनेट में आज कैबिनेट में जो है वो ये अमेंडमेंट किया है सर पॉलिसी में कि इतना रिलीफ वेंडर को दिया जाए, वो छूट की मांग कर रहे
और क्या क्या डिसीजन हुआ जी कैबिनेट में?
देखिए, हमने उनको जो
थे।
बोल तो रहे कमेटी बना दी
उनकी पेमेंट थी, जो पहले लगभग तीस परसेंट वो पहले महीने में करते थे, उसको बीस परसेंट किया है और जो बचा हुआ अनुमान था लगभग पाँच परसेंट जो उनको दूसरे महीने के पहली तारीख से देना पड़ता था, उसको फिर प्रोपोर्शनली आगामी दिनों के अंदर डाइवर्ट किया।
जी जी जी
और क्या क्या डिसीजन डिसीजन और क्या क्या हुआ
फीस भी कम करिए सर, कुछ फीस फीस कम करिए वेंडर्स फीस।
फीस क्योंकि दिन तीन सौ पैंसठ उनको दिए गए हैं, उसके अंदर फीस में कोई नहीं।
और कैबिनेट में कोई महत्वपूर्ण फैसले हुए
कैबिनेट के डिसीजन और क्या क्या सर?
एक चर्चा जरूर हुई है और उसके अंदर किस तरीके से, क्योंकि आगे पैडी का सीजन आ रहा है, फार्मर को किस तरीके से उसके अंदर हम केंद्र की जो जल जीवन योजना के माध्यम से कैसे इंसेंटिव दे पाए कि वो पैडी की तरफ ना जाए, उसके ऊपर कल दोबारा बैठक है और उम्मीद करते हैं कि एक अच्छा इंसेंटिव फार्मर के लिए हम कल लाने का काम।
दुष्यंत जी, वैसे तो तमाम फैसले आपने लिए हैं एक्साइज से जुड़े हुए, पंजाब सरकार और कुछ और राज्यों ने भी किया, होम डिलीवरी के लिए उन्होंने अलाउ किया है, आपने विचार किया?
हरियाणा प्रदेश किसी प्रकार की होम डिलीवरी को प्रदेश में परमिट नहीं करेगी। अगर बूटलेगिंग चलेगी तो जो नई एक्साइज की कानूनी प्रणाली है उसके तहत मिनिमम छह महीने की जेल इम्प्रिजनमेंट हम आगामी दिनों में उनको करें।
ये पैडी को लेकर जो मीटिंग है
ये शराब के ऊपर सेस कल से ही जो ठेके आपके खुल रहे हैं उस बॉटल से, मतलब कल से ही ये सेस के साथ बिक्री होगी सर।
बिल्कुल, अगर एक्साइज ईयर आज कैबिनेट से शुरू हो रहा है तो आज से ही तमाम इस प्रकार की सेल एंड परचेज पे सेस हम लगाने का काम।
दुष्यंत जी, कल जो पैडी को लेकर मीटिंग है वो डिपार्टमेंटल है या मंत्री समूह की है?
कैबिनेट में चर्चा हुई है, डिपार्टमेंट का विषय है, डिपार्टमेंट के प्रपोजल को मैं उम्मीद करता हूं कि हरियाणा प्रदेश के हम फार्मर को किस प्रकार से इंसेंटिव दे पाएंगे, पिछले साल के इंसेंटिव से भी बढ़ा चढ़ाकर कि ज्यादा से ज्यादा फार्मर उसके अंदर अपने आप को कन्वर्ट कर पाए। हमारा टारगेट ये
एक सर सर ये बताएं कि अभी टारगेट हमने जो वर्ष दो हज़ार बीस और इक्कीस के लिए एक्साइज के रखे थे उसको रिव्यू किया है या घटाया बढ़ाया हमने, कितना रखा है?
बिल्कुल किया है और मैं मैं विश्वास रखता हूं कि पिछले साल जो हमने एक्साइज ईयर के टारगेट रखे थे उससे फालतू रेवेन्यू प्रदेश इस साल एक्साइज में लाए।
एक सर, सरकार ने फैसला लिया कि पट्टे पर जो लोग खेती करते हैं धान की, वो अब नहीं कर पाएंगे।
ठीक
पंचायत की जमीन पट्टे पर लेकर।
पंचायती जमीनों पे।
पंचायती
देखिए, उसके अंदर भी निर्णय यह लिया गया है कि पैंतीस मीटर डेप्थ से ज्यादा अगर कहीं भी पंचायती जमीन पर, और आठ हमारे ऐसे ब्लॉक है जहाँ पानी का स्तर निरंतर गिरता जा रहा है, उसके अंदर लीज को हम ओपन ऑक्शन के माध्यम से दोबारा ऑक्शन करेंगे, जिससे अगर कोई फार्मर नहीं लेना चाहता सरकारी जमीन क्योंकि उसको वहां जीरी बोने की परमिशन नहीं, तो उस पर विचार कर सकता है। ये तो ओपन मार्केट है और पंचायतों की जमीन है, उसका रेवेन्यू पंचायत को जाएगा, इसलिए निर्णय लिया। उसका भी अगर कोई लॉस होता है तो उसके लिए हमने चर्चा करी है कि हम पंचायत को उस रेवेन्यू लॉस की भरपाई इंसेंटिव के तौर पे देंगे कि पंचायतें भी अपनी जमीनों पर पैडी लगाने को प्रमोट ना।
रणदीप सुरजेवाला इसे तालिबानी फैसला बता रहे हैं सरकार।
अरे, रणदीप सुरजेवाला की डिक्शनरी में तालिबानी को छोड़कर कोई और शब्द आया है पिछले पांच दिनों से?
जजिया भी था जी,
उनकी खुद की सरकार ने किस तरीके से टैक्स लगाया है। दिल्ली की वो वाहवाही करते थे, आज दिल्ली ने सात रुपए डीजल पे टैक्स बढ़ा दिया। क्या रणदीप सुरजेवाला ने एक बार भी दिल्ली के खिलाफ बोला है?
शराब पे भी बढ़ाई सत्तर परसेंट।
रणदीप सुरजेवाला जी केवल मात्र मेरे ख्याल से पिछले एक महीने में जब से वो कोरोना इफेक्टेड एरिया से निकले हैं और पंचकुला आकर बैठे हैं, वो जजिया कर और तालिबानी फैसले के सिवाय कोई और शब्द डिक्शनरी से ले आए तो मैं उनको मान जाऊं।